Hi guys, welcome my channel Asha Saxena. कैसे हैं आप लोग? आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं कि लॉन्ग हेयर में स्ट्रेट हेयर कटिंग और फ्रंट पोर्शन पर फ्लिक, और ये फ्लिक भी देखिए लॉन्ग फ्लिक होगी। जो आप देख रहे हैं कि इनके फेस पर, मेरे जो क्लाइंट हैं इनके फेस पर कैसी लगेगी वही हम करके बताएंगे। ये मेरे क्लाइंट के देखिए इतने लॉन्ग हेयर हैं और इन लॉन्ग हेयर में जो नीचे से आप देख रहे हैं काफ़ी डैमेज हेयर हैं, पतली पूंछ जिसको बोलते हैं, पूंछ जैसे हेयर हैं, उनका हम कट करेंगे। और ये कट होगा साढ़े तीन इंच के लगभग का। देखिए सबसे पहले हमने वाटर स्प्रे किया। वाटर स्प्रे करने के बाद में अब टेंगल रिमूव करेंगे। अच्छे से हेयर को सुलझाने का काम करेंगे जिससे कि सारे उलझे हुए हेयर, एकदम गांठें जो होती हैं अंदर से उलझे हुए हेयर की, वो बिल्कुल क्लीन हो जाएं और अच्छे से सुलझे हुए हेयर आए। ये देखिए कितने सारे हेयर निकले हैं जो झड़ कर आए हैं। यही हेयर आगे जाके प्रॉब्लम करते हैं हमारी हेयर कटिंग में, इसलिए सबसे पहला काम हमने सुलझाने का किया। अब आप देख रहे हैं कि ये नीचे के जो हेयर हैं काफ़ी सारे, वैसे तो अगर इनके हेयर हम फाइव इंच के लगभग के हेयर कट करते हैं तब जाकर बहुत हेयर पर थिकनेस आएगी, लेकिन मेरी क्लाइंट को इतने शॉर्ट हेयर नहीं कराने हैं, तो इनकी चॉइस के अनुसार देखिए हम साढ़े तीन इंच के लगभग का ही कट करेंगे। आप देख रहे हैं ये गाइडलाइन हो गई, ये गाइडलाइन के अकॉर्डिंग अब हम कट करेंगे, हमने आपको जो बताया। तो इससे सारे डैमेज हेयर रिमूव हो जाएंगे और जो थिन हेयर हैं, पूंछ जैसे हेयर हैं, वो कट के हेयर पर थिकनेस आ जाएगी। ये देखिए आप, इन हेयर का हम कट करने जा रहे हैं, जैसा कि आप देख रहे हैं बिल्कुल पूंछ के बराबर है, हेयर शॉर्ट भी नहीं होंगे और ये जो पूंछ जैसे हेयर हैं बिल्कुल हैवी लुक एकदम हेयर पर आ जाएगा। अभी गीले हैं इसलिए आपको ऐसा लग रहा है। ये साढ़े तीन इंच के लगभग के हेयर हैं जिनका हमने कट किया, आप देख रहे हैं। और अब देखिए ये गीले हेयर में इस तरह से दिखाई दे रहे हैं, फिर भी इक्वल हेयर दिख रहे हैं। तो ये हो गई स्ट्रेट हेयर कटिंग। फ्रेंड्स हमने इससे पहले भी काफ़ी सारे स्ट्रेट हेयर कटिंग के वीडियो पोस्ट किए हैं, लेकिन हर बार अलग-अलग हेयर होते हैं, अलग-अलग क्वालिटी के हेयर होते हैं। ये देखिए एक बार चेक करने के लिए हमने कॉम किया, फिंगर ग्रिपिंग ली और फिर उसको ट्रिम किया। अगर कोई भी हेयर छोटा बड़ा है तो उसको इक्वल करेंगे हम। ये देखिए चेक करके ही हम हेयर कटिंग कंप्लीट करेंगे और बहुत ही अच्छा लुक आने लगा। जो पूंछ जैसे हेयर अजीब से लग रहे थे छोटे बड़े, वो क्लीन हो गए। तो फ्रेंड्स ये तो हो गई स्ट्रेट हेयर कटिंग।
In long hair. अब देखिए अब फ्रंट पोर्शन का जो हम कट करने जा रहे हैं वो आप देखें किस तरह से करेंगे। ये बिल्कुल इक्वल हेयर आप देख रहे हैं। विश्वास है आपको अच्छा लग रहा होगा कि इतनी जल्दी ये हेयर का कट हो गया। अब बात करते हैं हम LONG HAIR FLICK की। ये फ्लिक देखिए हम लॉन्ग हेयर में ही करेंगे, लॉन्ग फ्लिक करेंगे, क्योंकि मेरी क्लाइंट को ज़्यादा शॉर्ट फ्लिक नहीं चाहिए और मैरिड हैं तो फिर उस हिसाब से भी देखना पड़ता है। अपने अपने फैमिली का अलग-अलग माहौल होता है, उस हिसाब से इनको शॉर्ट फ्लिक नहीं चाहिए, जिससे ये पफ बनाए तो क्लचर में आ जाए, इतनी लॉन्ग फ्लिक चाहिए इनको, तो उसी के अकॉर्डिंग हम करेंगे। ये देखिए ईयर टू ईयर हमने पार्टिंग की, पहले राइट हैंड साइड पर हम पार्टिंग कर रहे हैं, ये आप देख रहे हैं, और क्लियरिटी के साथ में हम पार्टिंग करें। अब सेम टू सेम हम फॉलो करेंगे लेफ्ट हैंड साइड में। हमने ये ईयर टू ईयर पार्टिंग करके फ्रंट पोर्शन के हेयर को बिल्कुल सेपरेट कर दिया। ये आप देख रहे हैं, बिल्कुल लाइन से लाइन मिलाकर हम इन हेयर का कट करेंगे। ये देखिए क्लियरिटी के साथ में पार्टिंग है, आप देख रहे हैं। और इन हेयर का हम बिल्कुल उसी स्टाइल में कट करेंगे। सबसे पहले हम क्लाइंट से पूछेंगे कि साइड फ्लिक चाहिए या हमको आ, सेंटर पार्टिंग वाली टू साइड फ्लिक चाहिए, लेकिन इनको केवल साइड फ्लिक चाहिए, तो उसी के अकॉर्डिंग हम उसी डिजाइन में कट करेंगे। देखिए हम इस तरह से कट कर रहे हैं कि अगर ये चाहें तो टू साइड फ्लिक भी कर सकती हैं, शो कर सकती हैं, और चाहे तो वो वन साइड फ्लिक भी शो कर सकती हैं। इसलिए ट्यून वन जो फ्लिक होती है वो इस तरह से हमने ईयर टू ईयर पार्टिंग करके ही लेनी चाहिए। देखिए अब वाटर स्प्रे करके फिर हम दिखा रहे हैं आपको कि ये हम हेयर चिन की हाइट तक लेंगे। देखिए आप, ये बिल्कुल हेयर चिन की हाइट तक हैं और फिर इन हेयर का कट करेंगे। अब इनको हम करके बता रहे हैं कि दोनों साइड से ये फ्लिक को शो कर सकें, तो उस हिसाब से देखिए फिंगर ग्रिपिंग हमने ली है और फिंगर ग्रिपिंग के बाद में इतने हेयर का हम कट करेंगे। ये देखिए आप एक बार फिर से देखिए, अच्छे से कॉम करेंगे और कॉम करने के बाद में हम बिल्कुल सेंटर में लेकर आए, बिल्कुल स्ट्रेट लेकर आएंगे हम नोज़ की सीध में, और जितना हमको कट करना है, जितनी शॉर्ट फ्लिक करनी है उतना करेंगे। और ये करीब आप देख रहे हैं कि बिल्कुल चिन की हाइट से थोड़ा आधी इंच ज़्यादा है। और अब हम देखिए इतने हेयर का कट करेंगे। ये बार-बार आपको हम दिखा रहे हैं कि इस तरह से ये भी लगभग थ्री इंच के लगभग की FLICK के लिए हमने हेयर कट किया है, ये आप देख रहे हैं। और कट करने के बाद देखिए अब हम टू इन वन जब FLICK तैयार कर रहे हैं तो हम थोड़े से हेयर को बिल्कुल साइड FLICK के लिए कॉम करेंगे। और ये जो राइट हैंड साइड की FLICK के जो हेयर है थोड़े से हमने लिए हैं और इन हेयर को बिल्कुल छोड़ देंगे और साइड पार्टिंग करेंगे। ये देखिए, ये TWO-IN-ONE FLICK का करने का तरीका देखिए आप। और साइड FLICK का हमने ये लिया और अब इसको हम कट करेंगे। पहले हमने सारे सेंटर में लाकर FLICK का कट किया है और अब राइट हैंड साइड के जो थोड़े से हेयर है FLICK के छोड़ दिए और बाकी उसमें हेयर जो रह गए हैं उनका हम कट इस तरह से करेंगे। बिल्कुल देखिए साइड में लेकर आए और तिरछा कट करेंगे। ये देखिए आप, एक बार फिर से फिनिशिंग देंगे। हम कॉम करके साइड में लेकर आएंगे क्योंकि वन साइड इनको FLICK रखनी है और कभी-कभी अगर मन चाहेगा तो टू साइड में करेंगे। अब ये देखिए हम बिल्कुल साइड में लेकर आए हैं और तिरछा कट हमने किया FLICK का। और ये आप लोग देखिए एकदम हम कोई भी हेयर कट है विदाउट हेयर सेटिंग के दिखाते हैं आपको, क्योंकि सेटिंग करने के बाद तो हर कटिंग का लुक अपने आप में अलग हो जाता है। आपने सुना होगा कि मेकअप से फेस का लुक चेंज होता है, लेकिन हम बताते हैं हेयर कटिंग से भी फेस का लुक बिल्कुल डिफरेंट हो जाता है, अलग लुक आता है, स्मार्ट लुक आ जाता है, बिल्कुल फेस का लुक चेंज हो जाता है। तो हेयर कटिंग ये देखिए आप कितनी फिनिशिंग के साथ में है, ना हमने कोई हेयर सेटिंग की है, ना किसी तरह का हमने ड्रायर किया है और विश्वास है आपको बिल्कुल पसंद आ रहा होगा। और ये जो हमने TWO-IN-ONE FLICK की है और ये बहुत ही फ़ायदेमंद है। हम चाहें तो साइड, साइड पार्टिंग कर सकते हैं, चाहें तो हम सेंटर पार्टिंग करके FLICK शो कर सकते हैं और लॉन्ग FLICK इस तरह से शो हुई। विश्वास है आपको ज़रूर पसंद आया होगा ये हमारी कटिंग का। अगर पसंद आया लाइक एंड शेयर ज़रूर करिएगा और आपके, अ, कमेंट्स का हम वेट करेंगे। तब तक के लिए आपसे विदा लेते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।